Everyone, hello standard two. आज हिंदी में हम पढ़ेंगे जो हमारा चैप्टर नंबर एट था, सॉरी चैप्टर नंबर टेंथ था, मीठी सारंगी। उसकी एक्सरसाइज देखते हैं। फर्स्ट है सारंगी की मिठास। गांव वाले कहते थे कैसी मीठी सारंगी है, इसका क्या मतलब है, सही बात पर निशान लगाओ। तो इसमें आएगा कि सारंगी से निकलने निकलने वाली आवाज़ सुनने में अच्छी लगती थी। अब तुम समझ गए हो कि गांव वाले सारंगी को मीठी क्यों कहते थे। अब बताओ कड़वी बात का क्या मतलब होगा। कड़वी बात का मीनिंग होगा बेसुरा, सिंपल। फिर है कहानी से भोला ने क्यों सोचा कि सभी झूठ बोल रहा है। तो भोला है वो एक सारंगी को इंस्ट्रूमेंट की जगह क्या मान रहा था, स्वीट मान रहा था। भोला को सारंगी का स्वाद क्यों नहीं आया? क्योंकि वो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट था, इसलिए उसको नहीं आया। भोला ने किस किस तरह से यह जानने की कोशिश की कि सारंगी मीठी है? तो हमें पता है कि जो सारंगी थी यानी कि जो गिटार था उसको ऐसे उठाया और टेस्ट किया था, वो इसलिए उसने चखा था तो उसको कोई टेस्ट नहीं आया, टेस्टलेस लगा इसलिए। अब देखो खोल। सारंगी वाले ने सारंगी पर खोल चढ़ाया और अपने सिरहाने रखकर सो गया। सारंगी वाले ने अपनी सारंगी पर खोल क्यों चढ़ाया होगा और किन किन चीज़ों पर खोल चढ़ाया होगा? तो इंस्ट्रूमेंट बिगड़ ना जाए इसलिए खोल चढ़ाया होगा। और इसमें जो ये सा ये गिटार है और ये बजाने का जो इंस्ट्रूमेंट है उस पर उसने खोल चढ़ाया होगा। अब देखते हैं आगे की एक्सरसाइज है वो। गाओ बजाओ। सारंगी, ढोल, इकतारा, तबला, बांसुरी, शरनाई, डफली, सितार, गिटार और हारमोनियम। ऊपर संगीत बाजों के नाम लिखे हैं। इनमें से कुछ तार छेड़कर बजाए जाते हैं और कुछ हाथ से थाप देकर। इन इनमें इनमें इनके नाम से सही जगह पर लिखो। तो देखो तार वाले कौन से हो गए? तो तार वाले तो हो गए सितार, फिर ऐसे गिटार, और फिर है अब है थाप वाले कौन से हो गए? तो तबला है वो ऐसे, सारंगी है वो तार वाले में, हारमोनियम है वो तार वाले में।
फिर हाथ से हो गए तो थाप वाले हो गए ऐसे तबला, फिर बांसुरी है वो अन्य में आएगी, फिर शरनाई है वो भी अन्य में आएगी, डफली है वो अन्य में आएगी, फिर है सितार तो वो तो तार वाले में, तो गिटार भी हमको पता है। तो ये थे उसके क्लासीफाई। अब देखते हैं कुछ नाम बच गए, बच भी गए होंगे, उन्हें अन्य अन्य के नीचे लिखो। तो जैसे हमने जो नाम बचे उसमें मैंने बताया वो लिखने हैं। ऊपर लिखे बाजों को जगह जगह पर बजाया जाता है। सोच कर लिखो इन जगहों पर क्या क्या बजाया जाता है। तो रेलगाड़ी या बस में क्या होता है, बेल होती है। घर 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 पर किसी अवसर पर शरनाइयाँ बजती है। भजन कीर्तन में क्या बजता है, तबला बजता है। स्कूल में किसी अवसर पर क्या बजती है, तो स्कूल में तो गिटार भी बज सकता है, हारमोनियम भी हो सकता है, सारंगी भी हो सकती है। अब देखते हैं आगे। चटखारे। इस कहानी में मिठास की बात कही है। तुम्हें कौन कौन सी मीठी चीज़ें अच्छी लगती है? तो आपको जो चीज़ें मीठी अच्छी लगती हो, कोई स्वीट ऐसे गुलाब जामुन, तो आप उसको लिख सकते हो जो आपकी फेवरेट स्वीट हो। क्या खाने की चीज़ें सिर्फ मीठी ही होती है? मीठे के अलावा उनका और क्या क्या स्वाद होता है? तो कई सारी स्वीट ऐसी होती है जिसमें स्लाइटली थोड़ा सा दूसरा टेस्ट हमें मिलता है। अब देखते हैं आगे। अब नीचे लिखी खाने पीने की चीज़ों को स्वाद के हिसाब से लगाओ। तुम इस तालिका में कुछ नाम अपने मनपसंद भी जोड़ सकते हो। तो आपको यहाँ आपकी मनपसंद, ओके, तो यहाँ हम लिखेंगे, पहले हम लिखेंगे मिर्च का अचार, फिर कड़वा होता है करेला, फिर चीनी है वो मीठी होती है, फिर आम वो भी मीठे में आएगा, नमक तो सॉल्टी, जलजीरा सॉल्टी, नींबू, फिर शहद, अचार, अचार को हम नींबू के साथ ही, तो ये क्लासीफाई। उसके अलावा आपको जो नाम पसंद है वो भी आप लिख सकते हो, यानी कि अपनी जो मनपसंद चीज़ें हैं वो। नीचे लिखो के शब्दों को बोलकर देखो। देखो, बांसुरी, बंसी, हंस, अंश। अब नीचे दिए गए शब्दों में चिन्ह लगाओ। तो यहाँ जो चिन्ह आएंगे, तो ये चांद लिखने में कौन सा चिन्ह आएगा, ये चंद्रबिंदी।
मंगलवार पर ऐसे सिंपल डॉट, फिर है सुंदर में ये सिंपल डॉट, चंदन में ये, फिर मांगना तो ये डॉट, सांप तो ऐसे, फिर है झांसी तो डॉट, अंधा तो ये डॉट, कंकड़ डॉट, झंझट उसमें ऊपर मात्रा, कापना ऊपर और आधी तो ऐसे ऊपर डॉट। तो यहाँ हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है, चैप्टर नंबर टेंथ मीठी सारंगी। बहुत ही अच्छा था और चैप्टर इजी था, उसकी कहानी भी है वो भी बहुत इजी है। अब देखते हैं चैप्टर नंबर इलेवन। देखते हैं चैप्टर नंबर इलेवन में क्या है। टेसू राजा बीच बाजार। अब हमें पहले आ, पता नहीं है कि ये टेसू राजा क्या है, टेसू क्या है, तो इसको समझने के लिए पहले हमें देखना पड़ेगा पेज नंबर सिक्सटी नाइन। देखो इंफॉर्मेशंस दी है टेसू राजा के बारे में, पहले वो हम देखेंगे, बाद में उस पोयम को है वो डिस्कस करेंगे कि क्या है। देखो क्या है, टेसू एक प्रसिद्ध उत्सव और खेल है। जैसा मैंने कहा था कि जैसा मैंने कहा था ना कि हमें पहले समझना पड़ेगा कि आखिर ये टेसू है क्या, वरना हमें पूरी पोयम में पता नहीं चलेगा कि एक्चुअली क्या है ये। तो टेसू एक बहुत ही फेमस फेस्टिवल है। यह दशहरे के दिनों में मनाया जाता है। इस त्योहार में लड़कों की टोली टेसू लेकर घर घर जाती है और गाती है। तो टेसू एक फेवरेट फेस्टिवल है। पांच छह लड़के होते हैं, वो टेसू का ऐसे पुतला बनाते हैं और ऐसे घर घर चलते हैं। टेसू आए घर के द्वार, खोलो रानी चंदन की वार। यानी कि हमारे घर में कैसे दशहरे दशहरे या फिर नवरात्रि के दिन ऐसे चंदा मांगने आते हैं कई लोग और बोलते हैं, तो ये भी उसी तरह है। बांस की तीन चप्पियाँ खपचियों के बीच से बांधकर डमरू जैसे आकार में टेसू बनाया जाता है। इस आकृति के में एक छोर की खपचियों पर टेसू का सिर तथा हाथ मिट्टी से बनाए जाते हैं, जबकि दूसरे छोर पर तीन पैर बनाए जाते हैं। मिट्टी सूख जाने पर रंग से कान, नाक, आंख, मुंह तथा हाथ पैरों की उंगलियां बनाई जाती है। हाथों पर खपचियों के जोड़ पर दी, दिया जलाया जाता है।
और टेसु बाजार में बना हुआ भी मिलता है। लोगों का टेसु से के प्रति व्यवहार अलग होता अलग अलग होता है। कुछ लोग अच्छी तरह स्वागत करते हैं तो कुछ लोग दरवाज़ा भी नहीं खोलते। टेसु की फौज यानी कि लड़कों की टोली डटी रहती है। टोली के सदस्य बारी बारी गीत गाते हैं। फिर भी अगर कोई दरवाज़ा न खोले तो अगले दिन आने का वादा करके आगे बढ़ जाते हैं। टेसु की फौज अधिक कुछ नहीं मांगती, बस थोड़ा सा अनाज, पैसा या दीपक में जलाने के लिए तेल। यह त्योहार पाँच दिन का है। तो देखो ये है टेसु, ऐसे बनाया जाता है। उसके बारे में हम बताया कि वो मिट्टी से फिर उसके आँख मुंह, और जैसे हमारे कैसे दशहरा के दिन ऐसे कई सारे लड़के आते हैं, लेकिन नवरात्रि में क्या है वो हमारा गरबा गरबा होता है उसमें, लेकिन यहाँ ये टेसु लेकर आते हैं और क्या मांगते हैं, अनाज मांगते हैं और थोड़े पैसे मांगते हैं और दिया जलाने के लिए तेल। तो हमें यहाँ इंफॉर्मेशन मिल गई कि आखिर ये टेसु है क्या। अब हमें पोएम समझनी बहुत ही इजी होगी। तो नेक्स्ट सेशंस में इस पोएम को पढ़ेंगे। So till then have a nice day to all.